उत्तराखंड का ऐसा चमत्कारी झरना जहां पानी को हाथ तक नहीं लगा पाते पापी। उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि यहाँ के कण कण में देव रहते हैं। यहाँ की नदियों और झरनों से लेकर धार्मिक जगहों का अपना एक अलग ही महत्व और इतिहास है। उत्तराखंड की कुछ चमत्कारी जगह तो लोगों को बेहद आकर्षित करती है, जिसमें यहाँ का झरना भी आता है। इस वाटरफॉल के बारे में कहते हैं कि इसका पानी पापी व्यक्तियों के तन पर पड़ते ही गिरना बंद कर देता है। जी हाँ, चमोली जिले के बद्रीनाथ में मौजूद इस झरने के बारे में कुछ ऐसा ही कहा जाता है। तो चलिए जानते हैं इस झरने के बारे में विस्तार से। बद्रीनाथ से आठ किलोमीटर और भारत के आखिरी गांव माणा से कुछ पाँच किलोमीटर दूर ये झरना स्थित है। समुद्र तल से तेरह हजार पाँच सौ ऊंचे इस झरने को वसुधारा के नाम से जाना जाता है। झरने का उल्लेख शास्त्रों में भी किया गया है। बता दें, पवित्र झरना अपने अंदर कई रहस्यमयी चीजों को समेटे हुए है। इस jharne ka pani करीबन 400 फीट की ऊंचाई से गिरता है और इसकी खूबसूरत मोतियों जैसी धारा आपको स्वर्ग में होने का एहसास करा देगी। इस झरने की सबसे खास बात तो ये है कि धारा के नीचे खड़े होने वाले हर व्यक्ति पर इसका पानी नहीं गिरता। जी हाँ, जिस व्यक्ति ने पाप किए हैं उसके ऊपर पानी की एक बूंद नहीं गिरती। ग्रंथ के अनुसार यहाँ पांच पांडव में से सहदेव ने प्राण त्याग किए थे। माना जाता है अगर इस झरने की बूंद किसी भी व्यक्ति पर गिर जाए तो समझ जाए उस व्यक्ति ने जीवन में पुण्य का काम किया है। यही वजह है कि यहाँ देश के साथ साथ विदेशों से भी लोग इस चमत्कारी झरने के नीचे एक बार जरूर खड़े होते हैं। कहते हैं कि इस झरने के पानी में कई जड़ी बूटियों के गुण भी हैं। ये पानी कई पौधों को स्पर्श करते हुए नीचे आता है, इसीलिए जिस भी व्यक्ति पर ये पानी गिरता है शरीर से आधे रोग दूर हो जाते हैं। वही माना जाता है कि यहाँ अष्टवसु ने तप किया था, जिस वजह से इस झरने का नाम वसुधारा नाम पड़ा। ये झरना इतना ऊंचा है कि आपको पर्वत की आखिरी चोटी एक बार में नजर नहीं आएगी। यहाँ पहुंचने के लिए आप माणा गांव से घोड़ा खच्चर और डंडी कंडी की सुविधा लाभ उठा सकते हैं।